नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। यूपी ट्रिपल एस सी से नई वैकेंसी जारी हो गई है। बहुत दिनों से कोई वैकेंसी नहीं आई थी, तो जिन लोगों ने पीटी दिया था बहुत परेशान थे। तो ये वैकेंसी आते आते भले ही मई में आई है, लेकिन अच्छे खासे पद हैं। ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी इससे पहले 2018 में ग्राम विकास अधिकारी के साथ सम्मिलित रूप से आई थी और अब ये पद है 1468, जो कि एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। जो लोग भी पीटी में अच्छा स्कोर कर पा रहे हैं उनको ये जो है देने को मिलेगा। तो 15 मिनट में हम जानेंगे कि इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको, अ, क्या योग्यता होनी चाहिए, कैसे फीस जमा करने का सिस्टम है, Percentile कितना रह सकता है, इसका Syllabus क्या हो सकता है, किताबें कौन सी पढ़नी चाहिए, परीक्षा कब तक हो सकती है। तो सारी बातों को जो है हम यहाँ डिस्कस करेंगे और धैर्यपूर्वक इसको देखिएगा, क्योंकि Exam जो है, Exam का फॉर्म भरने से पहले आपको ये देखना जरूरी है। तो इससे पहले जो लोग वीडियो परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, जिसका Exam 26-27 जून को अभी निर्धारित किया गया है 2023 में, आप हमारे साथ जुड़कर तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो अंतिम समय है 35-40 दिन का आपके पास, इसमें टेस्ट सीरीज जो है सबसे मस्ट है। अगर आप कोई टेस्ट सीरीज अच्छ-, अच्छे से नहीं लगाते हैं, रिवीजन नहीं करते हैं, तो निश्चित रूप से आपको समस्या हो जाएगी, क्योंकि आप जानते हैं निगेटिव मार्किंग का Exam है, 150 प्रश्न है, 300 अंक उसके मिलेंगे और उसमें 50% की निगेटिव मार्किंग है, जो कि एक बड़ी निगेटिव मार्किंग है। तो टेस्ट सीरीज बहुत ज़रूरी है। हमारी टेस्ट सीरीज की क्या विशेषता है, हम कुल 20 टेस्ट सीरीज आपको देंगे, प्लस करंट अफेयर्स के लगभग 1000 क्वेश्चन देंगे, जिसमें यूपी करंट अफेयर्स के करीब 300 से 400 क्वेश्चन भी शामिल होंगे। 10 टेस्ट आप ऑनलाइन हमारे ऐप में प्रैक्टिस के करने के लिए दे पाएंगे सीधे ऐप पर। उसके अलावा 10 टेस्ट आप जो है आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में, Solved Unsolved फॉर्मेट में दे दिया जाएगा, जिसको आप जो है स्वयं ए-, मतलब खुद की ओएमआर में या जो है खुद के अपने घर में ही जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं पीडीएफ देखकर। और दोनों ही यानी कुल 20 टेस्ट की आपको स-, पूरी Solved पीडीएफ दी जाएगी, जिसमें व्याख्या भी रहेगी प्रश्नों की, तो आप उसको अच्छे से हल कर पाएंगे। अब ग्राम विकास अधिकारी की जो है ये जो हमारी टेस्ट सीरीज है, ये कुल इसको प्राप्त करने के लिए nine five zero six seven four two five four six हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप वीडियो लिखकर भेज दीजिए, बाकी सारी जानकारी आपको वहाँ से मिल जाएगी। तो अब बात करते हैं हम जो है आज जो विज्ञापन आया है उसकी। तो आप देख रहे हैं 2023 का पहला विज्ञापन, इसलिए इसका विज्ञापन संख्या भी आपके सामने दिया है, जीरो वन इसका विज्ञापन संख्या है।
आज ये पब्लिश हो चुका है। ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से शुरू हो जाएगा? तेईस तारीख से ये शुरू हो जाएगा, यानी तेईस जून से ये आप फॉर्म भर सकते हैं और अंतिम रूप से आप जो है बारह जून तक इसको भर सकते हैं। उसके बाद अगर कोई संशोधन करना है और जो इसमें आवेदन के लिए एक पच्चीस रुपए का जो है एक प्रिलिमिनरी शुल्क जो है जमा करना है, वो उन्नीस छः तक फाइनली आप जमा कर पाएंगे। ये जान लीजिए कि ये पच्चीस रुपए जमा करने के बाद आपको फिर तब शुल्क फिर से जमा करना होगा जब आप शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे Percentile के आधार पर इस परीक्षा में जो है एडमिट कार्ड आने से पहले। तो यानी शुल्क दो बार जमा होगा। ये वाला शुल्क केवल ऑनलाइन प्रक्रिया के लिए है जो सभी को जमा करना है। उसके बाद जो EXAM देने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे, जो कि यूपी ट्रिपल एस सी का एक अलग ही तरह का प्रॉब्लम है, जो कि मुझे तो कभी आज तक नहीं समझ में आया। और ऐसा करना जो है बच्चों के साथ मुझे बहुत बड़ा खिलवाड़ लगता है, क्योंकि कोई अगर एडमिट कार्ड आने के समय ये जान पाता है कि उसको EXAM देना है तो वो कैसे जो है अपनी पूरी तैयारी कर पाएगा। मतलब अभी से वो तैयारी भी करे और आखिरी के EXAM के कुछ दिन पहले उसको पता चले कि वो शॉर्टलिस्ट किया गया, तो निश्चित रूप से एक ये आ, समस्या ही है। तो फिलहाल जो प्रोसीजर है उसको तो फॉलो ही करना पड़ेगा, इसलिए इसको ध्यान से देखिए। यहाँ पर दिखा हुआ ऑनलाइन आवेदन शुल्क तो पच्चीस रुपया सभी श्रेणी के लिए निर्धारित ही है, केवल फॉर्म को ऑनलाइन जमा करने के लिए। इसके बाद मोटे अक्षरों में लिखा हुआ है कि मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा शुल्क का भुगतान केवल परीक्षा में शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों द्वारा अलग से किया जाना होगा और मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों द्वारा मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा शुल्क जैसा कि आयोग के द्वारा निर्धारित किया जाएगा, उसका भुगतान परीक्षा का प्रवेश पत्र से डाउनलोड करने से पूर्व किया जाएगा। तो ये निश्चित रूप से हमेशा जो है कंट्रोवर्शियल रहा है। ऐसा जो है कुछ ऐसा सिस्टम इनको बनाना चाहिए कि विद्यार्थी को चार महीने तीन महीने पहले ही पता चल जाए कि वो EXAM दे पाएगा या नहीं दे पाएगा, या उसके लिए सीधा एक तरीका है कि आप एक फिक्स्ड शॉर्ट लिस्ट बता दीजिए कि हाँ अट्ठानवे Percentile से ऊपर जो है वो सभी लोग ये दे पाएंगे, या आप विज्ञापन में ही लिख दिए तो जो है ज़्यादा जो है अच्छा रहेगा। तो अब समस्या क्या है कि हम कैसे ये अनुमान लगाएं, तो अनुमान जो पिछली परीक्षाओं के आधार पर है, यहाँ पर पद की संख्या जो है चौदह सौ अड़सठ है। तो ये मान लीजिए कि सत्तानवे से ऊपर जो लोग Percentile वाले होंगे, यानी लगभग लगभग अस्सी प्लस जिनके मार्क्स होंगे पीटी दो हज़ार बाईस में, वो जो है इस परीक्षा को दे पाएंगे। तो मैं तो सभी से कहूंगा कि जो सत्तानवे के ऊपर Percentile या अस्सी प्लस मार्क्स वाले लोग हैं वो तैयारी सीरियसली अभी आज से ही शुरू कर दीजिए। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इसके नीचे भी दो तीन अंक तक जो है नहीं जा सकता, क्योंकि ऐसी भविष्यवाणी करना अपने आप में निश्चित रूप से जो है बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी वाला नहीं है।
तो तैयारी इसके नीचे के भी जो है, जो अठहत्तर, उन्यासी, अस्सी तक भी लोग हैं, उनको भी करनी चाहिए, क्योंकि अगर आखिरी समय में आप शॉर्टलिस्ट कर दिए जाते हैं तो भी आपने जो पढ़ा है वो व्यर्थ नहीं जाएगा। लेकिन दूसरी समस्या जो है कि आप अगर ये मान के चलते हैं कि हम, हमारे अठहत्तर हैं और हम इसमें शामिल नहीं हो पाएंगे, आप पढ़ाई नहीं करते हैं और अंत समय में आपको पंद्रह दिन पहले, बीस दिन ये पहले ये पता चलता है कि आप शॉर्टलिस्ट कर लिए गए हैं, उस समय जो आपके सामने स्थिति होगी वो निश्चित रूप से एक समस्या वाली स्थिति होगी, क्योंकि फिर आखिरी के बीस दिन में आप कैसे पढ़ेंगे। इसलिए मेरी सलाह ये है कि आप छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर वाले नंबर वाले भी हैं तो आप पढ़िए, क्योंकि पढ़ाई कभी व्यर्थ नहीं जाती है और ये नहीं इस EXAM में नहीं तो किसी ना किसी EXAM में जो है आपको ये काम आएगी। तो ये आप शॉर्ट लिस्टिंग वाली आप बात समझ गए होंगे। और पीटी इसके लिए जो है अनिवार्य है। एक चीज़ इसमें ये भी दी है कि प्रारंभिक परीक्षा, अर्हता परीक्षा यानी पीटी में वास्तविक स्कोर अथवा नॉर्मलाइज्ड स्कोर में शून्य या उससे कम अथवा नकारात्मक अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट नहीं किया जाएगा। तो ऐसे लोग तो अपने आप को बाहर समझ ही लें कि उनका जो है शॉर्टलिस्ट उनको नहीं किया जाएगा। अब जो है इसमें आरक्षण की बात समझते हैं, पदों की बात समझते हैं। तो कुल चौदह सौ अड़सठ पद हैं, पंचायती राज विभाग है इसका, ग्राम पंचायत अधिकारी पद नाम है, इसको हम लोग शॉर्ट में VPO कहते हैं, विलेज पंचायत ऑफिसर। और लेवल थ्री है इसका, जो वेतनमान यहाँ पर दिया हुआ है। जो अनारक्षित हैं वो आठ सौ उनचास पद हैं, यानी जनरल वालों के लिए, एससी के लिए तीन सौ छप्पन, एसटी के लिए सात, ओबीसी के लिए वन थर्टी नाइन और ईवीएस जो कैटेगरी है एक सौ सत्रह उसके लिए पद हैं। अब इसमें जो क्षैतिज आरक्षण है उसमें स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित हैं, उनके लिए दो पद दिए हुए हैं। फिर कम दृष्टिहीनता या दृष्टिहीनता वाले जो है जिनको एलवी कहते हैं, अट्ठाईस पद हैं। इसी तरह से बधिर शक्ति में जो दिव्यांगजन है उनके लिए दो पद हैं। बाकी बहुत सारी कैटेगरीज ऐसे हैं जो यहाँ पर दी हैं, उनके लिए कोई पद आरक्षित नहीं है। फिर भूतपूर्व सैनिक या वियोजित सैन्य के लिए सैंतालीस पद हैं, महिलाओं के लिए दो सौ सत्तर और उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए दो। एक चीज यहाँ पर जान लीजिए, अगर आप मान लीजिए उदाहरण के लिए महिला हैं और साथ में ओबीसी हैं या एसटी एसटी हैं, तो दोनों ही आरक्षण आपको नहीं पता मिलेंगे, यानी हॉरिजॉन्टल वाला और वो दोनों आरक्षण आपको एक साथ नहीं मिलेगा। आप अगर महिला वाला आरक्षण ज्यादा है तो आपको महिला वाला मिलेगा, ओबीसी वाला ज्यादा है तो ओबीसी वाला आपको प्राप्त होगा। ये आप जो है अच्छे से समझ लीजिए। अब आती है बारी एकेडमिक क्वालिफिकेशन की, यानी क्या मिनिमम एलिजिबिलिटी है वो आप जान लीजिए। एक तो आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए, इंटरमीडिएट या उसके समकक्ष आपको पास होना चाहिए, और उसके अलावा आपको नाइलिट या डोएक, जिसका पहले नाम डोएक था, वर्तमान में नीलिट कहते हैं, उससे प्रदत्त ट्रिपल सी होना चाहिए, जैसा कि वीडियो में भी है। अब एक और बात, ट्रिपल सी कब तक का होना चाहिए, तो आप देख रहे हैं फॉर्म जमा करने की अंतिम तिथि यहाँ पर आपके सामने दी गई थी। क्या है अंतिम तिथि? 12 जून है। 12 जून तक आपके पास ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होना चाहिए और साथ में इंटर जो पद है ये भी 12 जून तक होना चाहिए। नहीं कि आपने इंटर का EXAM दिया है, रिजल्ट नहीं आया है अभी तक, तो आपका समकक्ष तो आपको जो है नहीं माना जाएगा। मतलब जो भी है वो परीक्षा आपके पास उत्तीर्ण होना चाहिए इस डेट तक, 12 जून वाली डेट जो है, जो लास्ट डेट इसके लिए दी गई है। अधिमानी अर्हता यहाँ पर दी हुई है कि प्रादेशिक सेवा में दो वर्ष की सेवा की हो या एनसीसी का बी प्रमाण पत्र हो या जिसकी ग्रामीण पृष्ठभूमि हो उसको भी अधिमानी अर्हता मिलेगी और सीधी भर्ती के मामले में अन्य बातों के समान होने पर यह दिया जाता है। आयु 18 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। 18 वर्ष की गणना कब से करेंगे आप जो है 1 जुलाई 2023 से 18 वर्ष की गणना होगी। 40 वर्ष के ऊपर वाले भी जो आरक्षित श्रेणी के हैं उनको आरक्षित श्रेणी के हिसाब से लाभ मिलेगा। <clears throat> बाकी चयन का आधार जो है केवल लिखित परीक्षा होगी, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होता है। जो Syllabus है वो आपका वीडियो 2018 वाला ही रहना चाहिए। मैं भी बहुत 100% तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन यही रहना चाहिए क्योंकि इसी में VPO लास्ट टाइम था तो लगभग लगभग वही होगा। बाकी Syllabus आपको नहीं दिया गया है, परीक्षा योजना नहीं बताई गई है, परीक्षा तिथि नहीं बताई गई है, आपको अंत में ये पता चलेगा। तो एक अनुमान लगाते हैं, अभी आपका जो है ये फॉर्म आया है मई में, उसके बाद जून इसकी लास्ट डेट है, जुलाई तक जो है ये छटनी वटनी करेंगे, अपना शॉर्ट लिस्टिंग करेंगे। अगस्त के लास्ट या सितंबर में ये EXAM होने की प्रबल संभावनाएँ रहेंगी अगर आयोग अपनी कार्यप्रणाली को सुधारते हुए नियमित जिस तरह से किया जाता है उस पर कर लेगा। अगर दो पालियों में होगा तो नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था लागू होगी और लिखित परीक्षा जो मुख्य है उसमें शामिल होने के लिए पीटी 2022 के स्कोर के आधार पर शॉर्ट लिस्टिंग आयोग के द्वारा जारी की जाएगी एडमिट कार्ड के साथ में ही। तब आप फिर से मेंस की अलग से फीस भरेंगे और तब आप जो है फाइनली एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड कर पाएंगे।
यहाँ पर एक और विशेष बात दी है कि जितने भी श्रेणीवार पद हैं, मान लीजिए ओबीसी के 100 पद हैं एक एग्जाम्पल के लिए, तो उनके 15 गुना लोगों को बुलाया जाएगा। इसी के आधार पर ये अंतिम कट ऑफ या Percentile स्कोर निर्धारित होगा, जो कि दशमलव के 2 अंकों तक जो है वैलिड मतलब किया जाएगा। बाकी बहुत सारे जो है यहाँ पर मूल निवास के संबंध में, आरक्षण के संबंध में, भूतपूर्व सैनिकों के संबंध में और महिलाओं के संबंध में प्रावधान दिए गए हैं जो हर भर्ती प्रक्रिया में दिए जाते हैं। तो आप मूल विज्ञापन जो इसका है पीडीएफ UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजिए। आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसको अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि कई तरह की विकलांग, दिव्यांगताएं हैं, तो उसमें कौन सी जो है इसमें मांगी गई, नहीं मांगी, हालांकि उसमें चार्ट में दिया हुआ है। फिर ईडब्ल्यूएस है, उसमें कौन सा प्रमाण पत्र आपको बनवाना होगा, ये चौदह जून दो, चौदह मार्च 2019 का जो एक शासनादेश है उसमें जो निर्धारित प्रारूप है वो बनवाना होगा। और EXAM की जो है जो फॉर्म लास्ट डेट है सबमिट करने की, तब तक सारी योग्यता आपको होनी चाहिए। ये नहीं कि आपने ईडब्ल्यूएस में टिक कर दिया और आप उसके बाद उसका जो।